गाइज नमस्कार, मैं आरके मिश्रा engineers adda पे स्वागत करता हूं। कुछ लोग ये सोच रहे थे, अभी भी पूछ रहे हैं बहुत सारे वीडियो के माध्यम से, तो मैं आज फाइनल क्लैरिफिकेशन देना चाहता हूँ। DRDO में फाइनल ईयर के लोग एलिजिबल हैं कि नहीं, तो इसका सवाल आपको मैं यहाँ पे नोटिस में दूंगा। देखिए, अगर आपका, देखो दो तीन बातें इसमें, दो तीन कंडीशंस हैं। अगर पहला चीज, आपका डिप्लोमा का सर्टिफिकेट 23 सितंबर के पहले आ चुका है, डिग्री हो चाहे सर्टिफिकेट हो चाहे मार्कशीट हो, आप एलिजिबल हो। कुछ लोग ये कह रहे हैं कि सर मेरा डिग्री नहीं आया, मेरा रिजल्ट आउट नहीं हुआ, ऑनलाइन गवर्नमेंट ने, जो भी यूनिवर्सिटी ने या विद्यालय ने रिजल्ट जारी कर दिया, क्या उस डॉक्यूमेंट्स को अटैच कर सकता हूँ? डेफिनेटली आप अटैच कर सकते हैं और आप एलिजिबल हो। और कुछ लोग ये कह रहे हैं क्या अगर मेरा 23 सितंबर के पहले फाइनली रिजल्ट आउट नहीं होता है, 2-4 दिन बाद आउट होता है, तो क्या वो एलिजिबल हैं? तो देखो, किसी भी चीज में कुछ नियम और कानून होते हैं। 23 सितंबर रात 12 बजे के बाद अगर एक घंटे भी बाद अगर आपका रिजल्ट आउट होता है ऑफिशियल वेबसाइट पे, तो कानूनन तरीके से DRDO के नियम के अनुसार आप एलिजिबल नहीं हो। तो your result must minimum आपका रिजल्ट आउट होना चाहिए इस डेट के पहले। दूसरा इसमें कंडीशन यह है कि जब इनके डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन हो तो आप फाइनल अपना डिग्री या रिजल्ट DRDO को प्रोड्यूस कर सकें। तो ये एलिजिबिलिटी कंडीशंस है और आपको इसमें कोई कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। क्रूशियल डेट आप एलिजिबिलिटी यही है 23 सितंबर 2022। तो फाइनल ईयर के लोग एलिजिबल हैं कि नहीं, तो फाइनल ईयर का कोई मतलब ही नहीं है दोस्तों। अगर आपका फाइनल ईयर है, आपका रिजल्ट, अब चूंकि या तो आप वेट कर लीजिए 2, 4, 10 दिन 12 दिन आपका रिजल्ट आने में, क्योंकि रिजल्ट यहाँ पे नेट की कॉपी या कोई कॉपी लगानी पड़ेगी आपको। तो अब अगर इसके पहले आपका रिजल्ट एटलीस्ट आ चुका है वेबसाइट पे, आपका प्रोविजनल आ चुका है, आपके पास सर्टिफिकेट है, आप अपलोड कर दीजिए, तो आप एलिजिबल हो। तो मेक श्योर that कि ये आप बार बार नहीं पूछेंगे, ठीक है। और बाकी तो जो कंप्लीट कर चुके हैं, जिनके पास सब कुछ है, तो भर ही सकते हैं। छोटा सा वीडियो था। बाकी आपको भी पता है DRDO ceptam के हमारे पास लाइव बैचेस भी हैं, मैकेनिकल के, सिविल के, इलेक्ट्रिकल के। वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में है। अब वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज लाइक करिएगा। मेरा मकसद हमेशा, आप देखो, आप वीडियो लाइक करके स्किप कर सकते हैं, आप देखने की कोई जरूरत नहीं है। हाँ, कोई ऐसा स्टूडेंट है जो डेडिकेटेड प्रिपरेशंस करना चाहता है टीयर 1 टीयर 2 की, तो वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक है, या मैं आपको डायरेक्ट बता देता हूं कैसे आप सारे हमारे कोर्सेज को अफोर्ड कर सकते हैं। सबसे पहले आपको Adda247 की ऑफिशियल वेबसाइट पे जाना पड़ेगा, लाइक जैसे मैं आपको जा रहा हूं, है ना। और यहाँ पे सबसे पहले तुरंत आपको सर्च करना पड़ेगा ऑल कोर्सेज में जाकर के गेट एंड इंजीनियरिंग, और फिर ये DRDO। तो DRDO में बहुत सारी चीजें दिखेंगे। टीयर सिर्फ नॉन टेक्निकल का बैचेस दिखेगा, सिविल का बैचेस, इलेक्ट्रिकल का बैचेस, इलेक्ट्रॉनिक्स का और मैकेनिकल का। जो भी आप अपने रिस्पेक्टेड ब्रांच है आप सेलेक्ट कर लीजिए। और यहाँ पे कोड यूज करिएगा, व्यू ऑफर में जाकर के ऑलवेज जो कोड यूज करना है आपको वो Y201 code use करना है। जैसे यहाँ पे ना जो आपको पूछेगा तो आपको मैक्सिमम डिस्काउंट और हमारा जो मेंटरशिप कोड है, पढ़ाने का जो कोड है Y201 है। तो यहाँ से 2644 रुपये का, और एप्लीकेशन से यही क्वाइन के साथ यूज करोगे 2500 रुपये। तो देश का सबसे अफोर्डेबल एजुकेशन है, इससे सस्ता बेटा क्या मिलेगा आज के समय में? जलेबी भी नहीं मिलता है, मतलब पर डे अगर आप देखोगे तो क्या बताऊं, एक चाय का भी, चाय या समोसे का खर्च है एक दिन के हिसाब से अगर देखोगे तो। जाइए अपने हिसाब से चूज करिए। तो फाइनल ईयर की एलिजिबिलिटी को लेकर के आप लोग कंफ्यूजन मत होइएगा। बाकी आपको मिनिमम 18 साल होना चाहिए, 28 साल मैक्सिमम एज लिमिट होना चाहिए जनरल कैटेगरी के लिए। बाकी ओबीसी और एसटी के लिए तो आपको भी पता है कि 3 साल का है, ओबीसी के लिए एससी और एसटी को 5 साल का रिलैक्सेशन है, तो ये देख लीजिएगा। लेकिन डेट वगैरह सब इसी डेट को रेफरेंस मान करके किया जाएगा कैलकुलेशंस, ठीक है। तो thank you being the part of this sessions. उम्मीद करते हैं आपको चीजें समझ में आ गई होगी। If you have again कोई क्लैरिफिकेशन है आप वीडियो के नीचे कमेंट सेक्शन में पूछो। हाँ, मैकेनिकल का डिटेल सिलेबस मैं आपको शाम को 4 बजे लेकर के आ रहा हूँ, ठीक है। तो ये चीज याद रखिएगा। तो जाइए, बाबा टेक केयर, अपना ख्याल रखिएगा। धन्यवाद साथियों।